हेलो वेलकम दोस्तों, Aaiye Gyan Badaye देख रहे हैं आप, मैं रवि कुमार एक बार फिर से नई वीडियो में हाजिर हूँ। गाइस आज का वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है क्योंकि आज के इस वीडियो में हम कवर करने वाले हैं ssc kya hai और ssc में कौन-कौन सी वैकेंसीज आती हैं, टेंथ के बाद कौन सी वैकेंसी आती हैं, ट्वेल्थ के बाद कौन सी वैकेंसी आती हैं, ग्रेजुएशन के बाद कौन सी वैकेंसी आती हैं, पोस्ट ग्रेजुएशन के बाद कौन सी वैकेंसीज आती हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन मिल जाएगा ssc के बारे में, तो इस वीडियो को आप पूरा जरूर देखिए। तो चलिए दोस्तों वीडियो हम स्टार्ट कर लेते हैं। दोस्तों सबसे पहला प्रश्न होता है कि ssc kya hai। तो दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा, जैसे आपको नाम पता है ssc स्टाफ सिलेक्शन कमीशन, इसको आप हिंदी में कहते हो कर्मचारी चयन आयोग। नाम से ही क्लियर हो रहा है कि एक आयोग है जो कर्मचारियों का चयन करता है, मतलब कर्मचारियों का सिलेक्शन करता है। अब यहाँ पर दोस्तों क्या होता है, ग्रुप सी की भी पोस्ट आती हैं, ग्रुप बी की भी पोस्ट आती हैं और ग्रुप डी की भी पोस्ट आती हैं। तो ये अलग-अलग पोस्ट आपके लिए आती रहती हैं। अब यहाँ पर क्या होता है, आपकी क्वालिफिकेशन के अनुरूप वैकेंसी निकाली जाती हैं। टेंथ पास निकाली जाती हैं कुछ वैकेंसीज, कुछ वैकेंसी ट्वेल्थ पास रहती हैं, कुछ ग्रेजुएशन पास रहती हैं और कुछ पोस्ट ग्रेजुएशन पास रहती हैं। तो आपकी जो क्वालिफिकेशन है उसके अकॉर्डिंग आपको अभी पता चल जाएगा कि आप कौन-कौन से फॉर्म के लिए आवेदन कर सकते हैं। दोस्तों अगर हम सबसे पहले बात करें आपसे टेंथ पास के लिए, तो दोस्तों यदि आपने टेंथ पास किया हुआ है तो एक वैकेंसी आती है ssc MTS। ये वैकेंसी ssc की तरफ से निकाली जाती है। इस वैकेंसी में सिर्फ आपको टेंथ पास होना चाहिए। आप किसी भी स्ट्रीम से हो, चाहे आप आर्ट्स से हो, साइंस से हो, बायो से हो, किसी से भी हो, कोई दिक्कत नहीं है। आप बस टेंथ पास अगर हैं तो आप ssc MTS के लिए आवेदन कर सकते हैं। अब इसके बाद नेक्स्ट वैकेंसी होती है आपकी ट्वेल्थ पास। अब ट्वेल्थ पास वैकेंसी में आपका रहता है LDC UDC। LDC lower division clerk, UDC upper division clerk. अगर हम शॉर्ट में कहें आपसे तो ट्वेल्थ पास अगर आप हैं तो आप क्लर्क के लिए आवेदन कर सकते हैं। दोस्तों एक बात मैं यहाँ पे आपके साथ ऐड करना चाहूँगा, जब आप आवेदन कर देते हैं देन अगर आपका एग्जाम निकल भी जाता है तो फिर आपको इसके लिए टाइपिंग आना अनिवार्य है। गाइस इस वैकेंसी के साथ मैं आपके साथ एक बात ऐड करना चाहूँगा, यदि आप LDC UDC के लिए अप्लाई करते हैं और आपका एग्जाम क्रैक हो जाता है तो उसमें क्या है, आपको टाइपिंग भी करना पड़ता है। मैं आपको बताना चाहूँगा, यदि आप इंग्लिश में टाइपिंग करते हैं तो 40 वर्ड पर मिनट आपको चाहिए टाइपिंग, और अगर आप हिंदी में करते हैं तो 35 वर्ड्स पर मिनट आपको टाइपिंग होना चाहिए। दोस्तों इसमें आपका पहले क्या होता है, रिटर्न होता है, जो कि आपका कंप्यूटर बेस्ड ऑनलाइन एग्जाम होगा।
और फिर आपका डिस्क्रिप्टिव एग्जाम होगा पेन पेपर मोड में। ये एग्जाम निकालने के बाद आपका स्किल टेस्ट होगा जिसमें आपका चेक किया जाएगा कि आप टाइपिंग कर पा रहे हैं या नहीं। अगर आप सभी स्टेजेस में सक्सेसफुली पास हो जाते हो देन आपको जॉब मिल जाता है। तो दोस्तों ये तो बात हो गई आपकी एलडीसी एंड यूडीसी का। अब इसके बाद मैं आपसे बात करूंगा आफ्टर ग्रेजुएशन कौन सी वैकेंसी है। तो दोस्तों आफ्टर ग्रेजुएशन आपकी वैकेंसी आती है SSC CGL, जिसको आप बोलते हो कंबाइंड ग्रेजुएट लेवल एग्जाम। तो दोस्तों ये वैकेंसी हर साल आती है और आपकी जो ट्वेल्थ वाली वैकेंसी थी वो भी हर साल आती है। अब देखिए जो आपकी ग्रेजुएशन पास वैकेंसी है इसमें आपको केवल ग्रेजुएशन आपका कंप्लीट होना चाहिए। अब देखिए मैं आपको बताना चाहूँगा साथ ही साथ इसमें कि आपका जो ग्रेजुएशन है वो किसी भी स्ट्रीम से हो, आपने किसी भी स्ट्रीम से किया हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, आप इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर जो SSC CGL exam है, यहाँ पर जो मेन इंपॉर्टेंट रोल होता है वो आपका होता है एक मैथ सब्जेक्ट का और दूसरा इंग्लिश सब्जेक्ट का, क्योंकि इन्हीं दो सब्जेक्ट के बेसिस पर आपका एग्जाम क्रैक हो सकता है। अगर आपको अच्छा कमांड है मैथ्स पर एंड इंग्लिश पर, देन आप इस एग्जाम को आसानी से क्वालिफाई कर सकते हैं। दोस्तों ये तो बात हो गई आपकी सीजीएल की। अब दोस्तों सीजीएल में एक बात और ऐड करना चाहूँगा आपके साथ। दोस्तों इसमें आपके कई स्टेजेस होते हैं, जैसे पहले प्री होगा, फिर मेंस होगा, फिर आपका डिस्क्रिप्टिव होगा और कुछ ऐसे भी पोस्ट हैं जहां पर आपका टाइपिंग टेस्ट भी होगा। तो ये सारे स्टेजेस आपके रहते हैं, तो इनके अनुरूप आपको तैयारी करना होगा। दोस्तों इस वैकेंसी के बाद हम बात कर लेते हैं आपसे आफ्टर पोस्ट ग्रेजुएशन कौन सी वैकेंसी के लिए आप आवेदन कर सकते हैं। तो दोस्तों पोस्ट ग्रेजुएशन वैकेंसी की अगर हम बात करें तो एक वैकेंसी आपकी आती है जूनियर ट्रांसलेटर की। तो जूनियर ट्रांसलेटर की वैकेंसी में भी आप आवेदन कर सकते हैं। दोस्तों ये तो बात आपकी मैंने tenth pass, twelfth pass, graduation and post graduation वाली बात बताई। इसमें मैंने आपकी जो टॉप अच्छी जो वैकेंसीज आती हैं वो मैंने बताया। इसके अलावा और भी वैकेंसीज ssc निकालता है, उनके बारे में भी मैं आपको बताना चाहूँगा। दोस्तों एक वैकेंसी आपकी आती है ssc जीडी, ये भी आपके लिए काफ़ी अच्छी वैकेंसी है। अगर आपको इंटरेस्ट है फोर्स में जाने का तो ये वैकेंसी आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर आपका इंटरेस्ट नहीं है तो फिर ये वैकेंसी आपके लिए नहीं है। इसमें देखिए ssc जीडी में आप कह सकते हो इनको कांस्टेबल भी कह सकते हो आप इनको। तो इस वैकेंसी में आप आवेदन कर सकते हैं। और दोस्तों ये वैकेंसी हर साल आती है और इसी के साथ साथ दिल्ली पुलिस में भी वैकेंसी आती है, उस वैकेंसी के लिए भी आप आवेदन कर सकते हैं।
दोस्तों इस वैकेंसी के बाद एक वैकेंसी और आती है आपकी, जिसको आप कहते हो ssc स्टेनोग्राफर। अब दोस्तों स्टेनोग्राफर के लिए भी आप आवेदन कर सकते हो, बट यहाँ पर मोस्ट इंपॉर्टेंट रोल होता है आपके किस चीज़ का, वो आप समझ लीजिए। यहाँ पर आपको स्टेनो लैंग्वेज आना चाहिए। यदि आपको स्टेनो लैंग्वेज नहीं आता है तो फिर आपके साथ प्रॉब्लम हो सकती है। दोस्तों स्टेनो लैंग्वेज आपको सीखना पड़ता है, तभी आप स्टेनोग्राफर बन सकते हैं। दोस्तों इसलिए जो अदर वैकेंसी जो मैं आपको बता रहा हूँ वो मैं आपको एंडिंग में बता रहा हूँ, क्योंकि यहाँ पर आपको कुछ चीज़ें सीखना पड़ता है। दोस्तों स्टेनोग्राफर के बाद और भी वैकेंसी मैं आपको बताना चाहूँगा। स्टेनोग्राफर के बाद एक वैकेंसी आपकी होती है ssc जेई की। अब इसमें आपकी जो क्वालिफिकेशन है वो अलग मांगी जाती है। इसमें आपका क्या है, या तो डिप्लोमा हो इलेक्ट्रिकल में या फिर बीटेक हो, देन आप इस जेई की वैकेंसी के लिए भी आवेदन कर सकते हो। तो दोस्तों ये तो बात हुई आपकी कौन-कौन सी वैकेंसी आती हैं। अब दोस्तों यदि आप पहली बार वीडियो देख रहे हैं या फिर आपको ssc के बारे में कुछ भी पता नहीं है, तो आपके दिमाग में आ रहा होगा कि ssc की ऑफिशियल वेबसाइट क्या है। तो दोस्तों आपको मैं बताना चाहूँगा ssc की ऑफिशियल वेबसाइट है triple W dot S S C dot N I C dot in. दोस्तों इस वेबसाइट पे जब आप जाएंगे तो एक ऑप्शन वहाँ पे आता है आपका कैंडिडेट्स कॉर्नर, तो वहाँ पर आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन और भी चीज़ों के बारे में पता चल जाएगी। और दोस्तों यदि आपका कोई डाउट है जो आप हमसे पूछना चाहते हैं तो दोस्तों नीचे comment बॉक्स होता है, उसमें आप अपने डाउट को पूछ सकते हैं। और दोस्तों सबसे ज़रूरी बात आपको मैं और बताना चाहूँगा, आपके दिमाग में कभी-कभी ये भी आता होगा कि इसके लिए जो फॉर्म्स हम फिल करते हैं इसके लिए आवेदन फीस कितनी रहती है। तो दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा हर फॉर्म के लिए अलग-अलग फ़ीस रहती है। तो एक चीज़ यहाँ पे मैं इंक्लूड करना चाहूँगा आपके साथ कि ये जो ssc जो फॉर्म निकालता है इसकी जो फीस होती है वो काफ़ी कम होती है। अगर आप यहीं बैंक के फॉर्म्स फिल करते हो तो बैंक के फॉर्म्स में फ़ीस क्या है, काफ़ी ज़्यादा रहती है एज कंपेयर टू ssc. तो दोस्तों फीस को लेके आप बिल्कुल भी परेशान ना हो, इतनी ज़्यादा फीस नहीं होती है जिसको आप आसानी से अफोर्ड कर सकते हो। लेकिन अगर आप बैंकिंग के सोच रहे हो तो आपको थोड़ा फीस ज़्यादा देना पड़ेगा। तो दोस्तों ये तो मैं आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन बताई ssc के बारे में। दोस्तों यदि आप कुछ और जानना चाहते हैं तो आप comment बॉक्स में comment करके पूछ सकते हैं। और दोस्तों एक मैं आपसे प्रश्न पूछना चाहता हूं कि आप ये बताइए, क्या आपको ऐसा ही डिटेल्ड वीडियो बैंक के बारे में चाहिए कि बैंक में कौन-कौन सी वैकेंसी आती हैं और कौन-कौन सी, जैसे एलआईसी में भी काफ़ी वैकेंसीज आती हैं, मतलब जो भी बैंकिंग सेक्टर से रिलेटेड वैकेंसीज हैं और एलआईसी सेक्टर से, तो उन वैकेंसी के बारे में अगर आप चाहते हैं मैं आपके लिए वीडियो बनाऊं तो आप मुझे comment बॉक्स जरूर बताइएगा। यदि काफ़ी कमेंट्स आते हैं तो हम डेफिनेटली आपके लिए एक डिटेल्ड वीडियो लेके आएंगे और जहां पे सारी वैकेंसीज को कवर करेंगे।
I hope दोस्तों आपके लिए वीडियो बहुत ही हेल्पफुल रहा होगा। दोस्तों हमसे जुड़ने के लिए नीचे सब्सक्राइब का बटन है, उस पर आप प्रेस कर दीजिए। प्रेस करते नोटिफिकेशन बेल आएगा उस पर प्रेस कर दीजिए। आप ऐसा करेंगे तो जब भी हम नेक्स्ट वीडियो सबसे पहले आपको मिल जाएगा। And thanks for watching video. मिलते हैं हम आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए शुक्रिया।